Hello students, welcome to our channel again So, मैं बताने वाला हूँ कि क्या-क्या आपको documents required होगे admission के time पर तो जैसे कि आप जानते हैं कि आपका आज allotment letter release हो चुका है तो जिन बच्चों का name आ चुका है whether it is government or private लेकिन उन्हें क्या-क्या कल और परसू यानि कि 7-8, only two days का आपके पास time है college में reporting का तो आपको क्या-के document लेकर जाना है आप उसके बारे में जान लीजिए तो first जो document required है वो है national certificate zeros copy of valid passport attested मतलब कि कोई भी आपको valid आपकी ID होनी चाहिए just example और आधार कार्ट वो सभी के पास होता है next is domain style certificate of UP मतलब कि आपके पास यूपी का क्या होना चाहिए अगर आप यूपी से हैं तो आपका certificate अब माक्षी डाला कर लोग होगी तो वो अपना certificate लिए जाएगा next 10th port mark sheet 12th mark sheet 12th certificate तो आजकल जो especially जो होते हैं मतलब उसमें certificate और mark sheet वो same ही होते हैं एक ही होता है तो आपकी मतलब 10th की mark sheet और 12th की mark sheet वो तो important ही है next है valid st st अगर आप इन category जो category लिखी है इन से belong करते हैं तो आपके पास आपका certificate होना चाहिए कि यह nine point आप चोड़ सकते हैं 10.3 नहीं ज़रूरी है 11 point है school leaving यानि कि आपकी टीसी होनी चाहिए transfer certificate अगर ही आपके पस present time नहीं है तो आप इसे बाद में भी दे सकते हैं इसको लिविंग वोनफाइड means character certificate या आप only TC is valid TC ही important होती है वो अगर नहीं है तो आप application ready करके ले जा सकते हैं next 12 नमबर के है migration certificate जो आपको स्कूल छोड़ते समय मिला होगा 13 नमबर पर है medical fitness stating mental and fiscal एक आपको medical certificate त्यार करना पड़ेगा valid MBBS doctor से यह आपकी जो mental and physical condition है वो बैटर है वो बिल्कुल okay है next 14 नमबर पर notarize non judiciary bond on a stamp paper of rupees 10 mandatory to submitted final admission तो इसका यह मतला में आपको stamp paper पर एक शपत पत लिखाना मतलब यह होता है कि आप college के all the rules and regulation follow करेंगे और कोई भी college में दिकत नहीं आने देंगे तो यह जो कुछ documents है और एक अगर आपने 12 के बाद 1 year, 2 year या जितने भी आपने कुछ भी नहीं किया 12 के बाद और आप यह course करने जा रहे हैं तो आपको ए gap certificate ready करवाना चाहिए जो भी एक stamp paper पर ही ready होता है और अगर आपने कोई और course किया है तो आपको उस course के transfer certificate या फिर जो भी documents आपके पास हो वो course के आपको ले जाने होगे झालवे हो बाद यच गोर्ता हैं तो आपत करवे